हालो फ्रेंड्स, वालकम टो माई योट्यूब चनल, तो फ्रेंड्स से लेटास्ट अपडेट SSC की तरफ से आ रहा है, SSC के अंडर जो आपके CPO सब इंस्पेक्टर इन दिल्ली पुलिस और CAPF और SSN सब इंस्पेक्टर इन CISF 2019 के अंडर जो अभी आपके आपके ऑनलाइन फिल अप हो रहे हैं, जिसकी आपके 16 अक्टूबर 2019 को लास्ट डेट है, जिसके अंडर जिन स्टूइन्स ने ग्राजूशन कर रख्या, वो स्टूइन्स स्केटर फार्म को अपलाई कर सकते हैं, तो इंपोर्टन नोटिज जो यहाँ पर अभी अभी SSC के ऑफिशल वेबस अब यहाँ पर की हैं, तो इन सबसे पहले यहाँ पर इंपोर्टन नोटिस ओपन कर लेते हैं, जो यहाँ पर SSC के ऑफिशल वेबसाइट पर अभी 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 अवेलेबल हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर ऑफिशल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, जो 1.3 के अंडर आपका यहाँ पर असेसंट सब इंस्पेक्टर याने के ASI, एग्जेक्यूटिफ की पोस्टे, CESF के अंडर, ग्रूप C के अंडर, नॉन गस्टिट की पोस्टे, लेकिन अब यहाँ पर जो नोटिस में इन्होंने बताया गया है, यह यहाँ पर देख सकते है It has been reported by the Ministry of Home Affairs that there is no provision for filling up of vacancies of assistant sub-inspector executive in CASF, यहाँ पर कोई भी provision यहाँ पर नहीं रखा है, इन्होंने director recruitment के through assistant executive की CASF में vacancies को fill up करने के लिए, तो यह अभी अभी notice यहाँ पर आया है, और para 1.3 जो आपका official notification है, वो अब यहाँ पर फेंट से delete हो चुका है, और बाकी जो आपकी remaining things है, official notification में वो fans आपकी same रहेंगे, और इसके जो vacancy है, sub-inspector के under, जो अब आपकी बची है, दिल्ली पुलिस और Central Armed Police Forges के under, वो अभी यहाँ पर SAC के official website पे नहीं declare हुई है, within due course के under, जो आपकी vacancy है, अब बची है, sub-inspector in, दिल्ली पुलिस और CAPF के under, वो यहाँ पर SAC के official website पे friends update हो जाएंगे, तो जिन students ने भी इसके under farm को apply कर लिया है, SI या फिर ASI के under, वो यहाँ पर important notice में समझ लेंगे, और जो students अभी farm fill up करने वाले हैं, वो भी यहाँ पर अब इस notice को देखते हुए farm को fill up करेंगे, तो वेंस क्या आपका complete recruitment process इसके under आएगा, कौन-कौन से exam, क्या physical standard रहेगा, क्या medical examination रहेगा, complete जो आपका recruitment process और कैसे इसके under farm को apply करना है, वो हमने पहले से वीडियो में discuss कर रखा है, उस वीडियो का link मैं आपको इस वीडियो के description box में दे दूँगा, अगर आपने graduation कर रखे तो आप इसके under sub inspector के under farm को apply कर सकते हैं, तो friends अगर आपको इसके regarding कोई भी confusion है, तो आप directly comment section में पूछ सकते हैं, thank you friends.